आधुनिक यूग में घर बनाने के लिए जो सबसे महतुपूर्ण सामगरी होती है वो है सिमेंट आजकल सिमेंट के बगेर घर बनाना बहुत मुश्किल है अले नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है यूटूब चानल कप कैसे में दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए सिमेंट से जुड़ी जानकर इलाए है जैसे कि सिमेंट की कोच किसने की भारत में प्रतम सिमेंट फैक्टरिक कप और कहां शुरू की गई सिमेंट में मुख्य घटक क्या होते हैं इसके साथ ही वीडियो में बताएंगे दुनिया में कौन सा देश और भारत में कौन सा राज्य सरवादिक सिमेंट उत्पादक और सबसे बड़ा उपभुकता कौन है पर दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चानल पे सबस्क्राइब जरू करई दोस्तों सिमेंट के आव इश्कार से पहले तक जोणने के काम के लिए चुने का इस्तमाल होता था फर सिमेंट के अविश्कार ने सिविल इंजिनेरिंग शेत्र में बड़ा बदलाव लाया इस पोर्टलेंड सिमेंट के अविश्कारक जोसेप आस्पीन थे जो इंग्लेंड में एक इड बनाने का काम करते थे जिन्होंने 1811 से 1817 के आसपास पोर्टलेंड सिमेंट बनाने के लिए प्रोयक्त शिरू कर दिये एक सामोग्री जिसे उन्होंने सिश्मता से जमिवी मिट्टी और चुना पत्तर से फायर किया था जब तक कि चुना पत्तर को शांत नहीं किया गया था यह प्रोयक्त सपल रहा इस तरह उन 1912-13 की अवदी में इंडिया कंपनी लिमिटेड ने गुजरात में पोर बंदर में कारखाने की स्थापना की जिससे अक्तुबर 1914 में उत्पदन प्रारंब हुआ इस सिमेट में मुख्य गटक होते हैं ट्राइकेलसियम सिलिकेट टाइकेलसियम सिलिकेट तथा ट्राइकेलस 13 प्रतिशत जिप्सन मिलाने से सिमेंट की कॉलिटी बढ़ जाती है इससे सिमेट के जमने के समय पर नैंतर रखा सकता है सेमेंट की निर्मान के भारी मातरा में कच्चे माल का प्रयोग किया जाता है जिसमें चूना पत्थर जिप्सनों कोयल्प्रमूख होता है बारक पर भारत है दूस्तों इस वीड़ियो में आपने क्या सिखा सबसे पहला पॉइंट सीमेड का विश्कार कब किस ने किया इस सीमेड में मुख्य घटक क्या होते हैं भारत में सीमेड की